क्रिस्ट में मेरे प्यारे भायों बहनों, आज हम आत सितंबर में प्रवेस किये हैं और यह दिन हमारे काथली कलिस्य खेलिए एक विशेश दिन है जिसे हम याद करते हैं और जिसे हम मा कहते हैं वो है हमारे काथली कलिस्य और हमारी माता मरियम आज हमारा पोत्यकलिस से माता मर्यम का जर्दीन मनाती है और इस देवहार को हम बहुती धूम धाम से बहुत सारे जगों में इसे मनाई जाती है और हम जानते हैं कि हमारे माता मर्यम के बारे में कई सारे धर्मों में भी बताई गई है कि एक निस्कलंक निस्कपट इस्त्री पैदा होगी जिसके द्वारा एक पुत्र पशो करेगी और वे हमारे संसार को बचाएंगे आप हमारे धर्म ग्रंत में भी पढ़ेंगे ऐसाया कि अध्याय साथ पसंख्या चवदम जहाँ पर बताया गया है कि एक इस्त्री पैदा होगी जो निस्कपट होगी और वह एक पुत्र को पसो करेगी जिसका नाम रखेगी इमानवल और जिसका अर्थ बताया गया है कि इस्वर हमारे साथ है और हम देखते हैं हमारे बाइबल में कई सारे जगह में यह चेज उद्रित है लूक बताते हैं मैथ्यू, मार्क इन सभी जगहों में हम देखते हैं कि मर्यम के बारे में यह बताया गया है कि एक इस्त्री एक पुत्र को पसो करेगी और वह लोगों को बचाएगा आज के सुमच्छार में हम प्रभू येसु मसीह के वनसावली के भारे में सुनते हैं और ये वनसावली हमें क्या मताना चाहती है हम देखते हैं कई सारे लोग इस वनसावली को सुनते सुनते वे सुचते हैं कि इसमें क्या है सुनने के लिए लोग उनको सुनते सुनते बोरिंग लगते हैं लेकिन मैं याद करता हूँ मैं किसी गाउं में गया था तो उन्होंने हमें यह बताया कि फादर जानते हैं कि यह गाउं का नाम है बीरुचंद्र और आप जानते हैं यह हमारे अपने ही खंधान के एक राजा हुआ करते थे और उन्होंने इस जगह में अपना जमिंदारी यह जमा के रखे थी उसे के नाम पर यह हमारा गाउं बीरुचंद्र के नाम से जाना जाता है और बहुत सारे लोगों के नाम मता रहे थे कि वे यहाँ पर रहे हैं उनका घर यहाँ पर है वे यहाँ पर बहुत कुछ किये हैं सैद उस मनुस्य के लिए यह बताना उचित था वो अपने आप में वो गरोव अनुभो कर रहा था कि हमारे अपने ही दादा पर दादा इस गाउं में रहें उनके नाम पर ही हमारे गाउं का नाम भी पड़ा है लेकिन जो सुन रहा था सैद उसे इतना बोरिंग लग रहा होगा मेरे प्रिये भायू बहनो कारें के दतपारे यह है कि यदि हमारे जीवन में भी यदि हमारे माता पिता या हमारा बच्चा कुछ अच्छा कार्य करता हो तो हमें भी उनकी नाम पर हम सभी अपना नाम भी कमाना चाहते हैं तो उसी प्रकार आज हमारे इसा मसी लोगों को धार किया तो आज उसकी पूरी वनसावली को हम देखते हैं कि उनका चीवन कहां से शुरुआत हुआ कौन-कौन उनके चीवन से जुड़े हुए है और हम देखते हैं कि उनके चीवन में कई सारे ऐसी पीडिया है जो लोगों को बहुत सारे दुख और कस्ट झेलना पड़ा था और ऐसा ने कि लोग सन्यासी थे वे अच्छे ब्यक्ति थे लेकिन उनके पीडियों में भी ऐसे कई पापी लोग थे और हम देखते हैं उनमें भी कहीं कहें पर द्याग्या है कि चार इस्तियों का proven का नाम भी हम देखने को मिलता है और वह हमें दर्शाथा है कि हमारे जिवन में या तो हमारे प्रभु इसाम मसी अपने पीड़ी दर पीड़ी में वह केवल एक मनुस्य के लिए नहीं केवल पुरूसों के लिए नहीं लेकिन महिलाओं के लिए भी जगह रखी गई है और उनहीं जगहों से महिलाओं और पूस सभी लोगों को ब्राबर दरजा दी गई है और दूसरी बात है कि वह क्यों संत और सही लोगों के लिए नहीं लेकिन पापी और दोसी सभी लोगों के लिए भी यहाँ पर जगह रखी गई है और उसी पीड़ी से हमारे प्रभुई सामसी जन्म लेते हैं माता मर्यम जन्म लेते हैं और हमारे इसे संसार को बचाने के लिए एक तारन हार पैदा होता है इसलिए आज के सुस्मचार पे हम गौर करें और आज के मनन चिंतन में हम अपने चीवन को भी ढाल कर देखें कि हमारे चीवन में भी हमारे परिवार में भी कई सारे ऐसी समस्याई हैं लेकिन हम अपने आपको ना कोसे कि हमारे परिवार तो ऐसे ही गिरा गुजरा है हमारे माबाप ऐसी है हमारे खंदान में कोई अच्छा बेक्ती नहीं बन पाया हम ऐसा अपने आपको कोसे नहीं लेकिन हम देखते हैं कि हमारे परमेस्वर का जिंद्गी में भी उनकी पीड सकती मांगे जिसे हम पीठी दर पीठी अच्छाई कि और ही बर सके है हम इस तेवहर में मर्यम के जनम दिन के आउसर पर हम यह किर्पादान मांगे कि मा मर्यम हमारे लिए भी प्रात्ना कर जिसे हम भी अपने आने आने वाले संतान हमारे आने वाले पीड़ी के लिए भी हम एक नमुना में चीवन चीकर हम लोगों को वह राह दिखा सके आईए हम कुछ देर मौन रहें और परमेशोर से यह किर्पादान मांगे